हेलो बच्चों, तो आज के इस लेक्चर में हम ये सीखने वाले हैं कि कैसे हम नंबर्स के स्क्वायर को ईज़िली फाइंड कर सकती हैं, जल्दी जल्दी फाइंड कर सकती हैं। तो उसी के देखिए, जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई भी एक नंबर है ट्वेंटी थ्री, आपको क्या करना है, इसका स्क्वायर फाइंड करना है। तो बेसिकली सबसे पहला मेथड इसका क्या होगा कि आपको ट्वेंटी थ्री को ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई कर देना है। तो बच्चे बोलेंगे सर इसमें क्या मुश्किल है, तो ये थ्री थ्री इज़ द नाइन, ये सिक्स और ये सिक्स, ये फोर और ये नाइन, ये टू और ये हमारे पास क्या आ गया, इस नंबर का स्क्वायर आ गया। तो ये तो सभी को आता ही है निकालना। बट बच्चों देखो, अगर इसकी जगह हमारे पास क्या हो जाए, नंबर हो जाए फोर्टी सेवन, नाइन्टी नाइन, अगर इस तरह के नंबर्स आ जाते हैं तो हम इसको और भी इजी मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो वो कैसे करेंगे। देखो ट्वेंटी थ्री स्क्वायर का मतलब क्या होता है कि हम ट्वेंटी थ्री को किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी थ्री के साथ। अब जो ट्वेंटी थ्री होता है ना बेटा, हमें क्या कर लेना है, इसको इसके नियरेस्ट इजी वाले नंबर में ब्रेक कर देना है। अब ट्वेंटी थ्री का जो नियरेस्ट नंबर है, इजी वाला नंबर क्या है, वो ट्वेंटी है। तो मैं इसको ट्वेंटी थ्री को कैसे ब्रेक कर लूँगा, ट्वेंटी प्लस थ्री में। तो इसको हम कैसे लिख लेंगे, ट्वेंटी प्लस थ्री, और इस वाले को भी ट्वेंटी प्लस थ्री। इस तरह से हमने इसको ब्रेक कर लेना है। अब उसके बाद हमने क्या करना है, अब इसका मतलब क्या होता है कि पहले जो ये ट्वेंटी है वो हमारे पास इस पूरे नंबर से मल्टीप्लाई होगा, और फिर जो ये थ्री है वो भी हमारे पास इसी तरह से इसके साथ मल्टीप्लाई होगा। जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये फोर हंड्रेड आ जाएगा और यहाँ पे सिक्सटी, और फिर से यहाँ पे सिक्सटी आ जाएगा और यहाँ पे हमारे पास नाइन आ जाएगा। और बस हमने अब इनको कर देना है ऐड, तो ये फोर हंड्रेड और ये वन ट्वेंटी और ये नाइन, तो ये बन जाएगा हमारे पास फाइव टू नाइन। तो देखिए इस मेथड से भी हम इसको कैलकुलेट करना है। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि स्क्वायर फाइंड करना है विदाउट मल्टीप्लिकेशन, तो बच्चों आपको इसी मेथड के साथ ही करना होगा। अब एक और क्वेश्चन देखिए, जैसे कि हमको मान लीजिए फाइंड आउट करना है फिफ्टी सिक्स स्क्वायर। तो इसमें बेटा हम फिफ्टी सिक्स को अब कैसे लिखेंगे, सबसे पहले तो हम इसको इस तरह से लिख लेंगे कि फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई फिफ्टी सिक्स, और फिफ्टी सिक्स के इजी नंबर क्या होते हैं हमारे पास, फिफ्टी प्लस सिक्स में ब्रेक हो जाएगा ये, और ये वाला भी फिफ्टी प्लस सिक्स में ब्रेक हो जाएगा।
अब उसके बाद आपको क्या करना है, इस फिफ्टी को इन दोनों से ये मल्टीप्लाई होगा, फिर ये वाला सिक्स जो है हमारे पास वो भी इस वाले से मल्टीप्लाई होगा। तो जब हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आ जाएगा। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री हंड्रेड, और फिर से इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी थ्री हंड्रेड, और ये इसको इसके साथ करेंगे तो थर्टी सिक्स। तो बच्चों ये आ जाएगा हमारे पास। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो सिक्स हंड्रेड और प्लस ये आ जाएगा थर्टी सिक्स, और बस लास्ट में आपने क्या कर देना है, इनको ऐड कर देना है सिक्स हंड्रेड और यहाँ पे थर्टी सिक्स। तो ये सिक्स, ये थ्री आ जाएगा, ये इलेवन और ये थ्री, तो ये आ जाएगा आपके पास थ्री वन थ्री सिक्स। तो इस तरह से आपको क्या करनी है, इनके स्क्वायर्स को फाइंड आउट करना है। अब बच्चों देखो ये मेथड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है अगर हमारे पास कुछ थ्री डिजिट का नंबर हो जाए। मान लो अब हमको इसका स्क्वायर करना है, अगर आप इस नंबर को डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे तो वो बेटा बहुत टाइम लगेगा। तो इसको हम इसी मेथड्स के साथ करेंगे। इसको हम लिख लेंगे one hundred and three multiply one hundred and three, और वन हंड्रेड थ्री को किसमें लिख सकते हैं हम, बिल्कुल हंड्रेड प्लस थ्री में। अब इसको भी हंड्रेड प्लस थ्री में हम ब्रेक कर लेंगे। फिर इस हंड्रेड को हम इसके साथ क्या कर लेंगे, मल्टीप्लाई, और यहाँ पर थ्री है तो इसको भी हम इसके साथ कर देंगे मल्टीप्लाई। तो ये आ जाएगा हमारे पास एक दो तीन चार, और ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड, और ये भी थ्री हंड्रेड, और ये नाइन, तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्स हंड्रेड प्लस नाइन। तो इसको अगर हम ऐड करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा आपका आंसर। तो बेटा इस तरह से आपने सभी नंबर्स को क्या करने हैं, मल्टीप्लाई करना है।